हेलो बच्चों, कैसे बेटा? मैं हूं अर्जुन, आपका मैथमेटिक्स मेंटर, और पीडब्ल्यू के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा आज हम एक नया और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि ज्योमेट्री का टॉपिक है और उसका नाम है coordinate geometry. तो बेटा इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले एक बार जरा क्विकली रिकैप करते हैं कि हमने प्रीवियस क्लास में क्या पढ़ा था। अगर आपको याद है तो फटाफट यहां पे चैट बॉक्स में लिख दो कि हमने प्रीवियस क्लास में क्या पढ़ा था। चलो है मैं ही बता देता हूं। प्रीवियस क्लास में बेटा हमने स्टैटिस्टिक्स कंप्लीट किया था और जिसमें हमने कवर किया था बेटा मीन, मोड और मीडियन वाला कॉन्सेप्ट, और प्रैक्टिस सेट 7.5 हमने प्रीवियस क्लास में कंप्लीट की थी और उसी के साथ हमने स्टैटिस्टिक्स टॉपिक कंप्लीट कर दिया था। तो आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं और इस नए टॉपिक में हम क्या पढ़ने वाले हैं वो भी एक बार देख लेते बेटा। तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं quadrant सिस्टम क्या होता है। अभी हो सकता है आपके लिए कुछ नया टर्म होगा, बट जब मैं एक्सप्लेन करूंगा तब आपको ये बहुत सिंपल लगेगा। Then coordinate of a point in a plane, है ना, किसी पॉइंट की कोऑर्डिनेट कैसे फाइंड आउट करने वो भी आज की क्लास में हम देखने वाले हैं। और उसी के साथ प्रैक्टिस सेट 7.1 आज की क्लास में हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो स्टार्ट करना है, आर यू ऑल रेडी? चलो स्टार्ट करते बेटा। देखो सबसे पहले मैं आपको इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए एक छोटी सी स्टोरी बताता हूं। आपके टेक्स्ट बुक की डायग्राम है ये, ये वाला मैंने खुद से डाल दिया। तो इसको पहले समझाता हूं इसमें क्या हो रहा है। देखो हमारा गोलू, हमारा गोलू यहां पे अपने दोस्त के साथ क्रिकेट खेल रहा है, बराबर। और उतने में ही अचानक से एक विजिटर आ जाते हैं और उनको एक एड्रेस पूछना है, और वो एड्रेस चाहिए था उनको दत्ता भाऊ के घर का एड्रेस, है ना। उनके फ्रेंड होंगे, पुराने फ्रेंड, तो अभी बहुत दिनों के बाद आए, उनको पता नहीं, नया नया घर बनाया था उन्होंने, तो उनको पता नहीं है कि उनका एड्रेस क्या है, बराबर। तो यार ये दत्ता भाऊ के घर का एड्रेस पूछ रहे, तो अब गोलू उनको बता रहा है कि दत्ता भाऊ सेकंड नंबर के घर में रहते हैं, बराबर। चलो और एक्यूरेटली बता दिया कि ये ग्राउंड फ्लोर है, ये फर्स्ट फ्लोर है और ये सेकंड फ्लोर है। तो फर्स्ट फ्लोर पे सेकंड नंबर के घर में रहते दत्ता भाऊ। तो इससे क्लियर हो रहा है कि बताओ मुझे एक बार, सेकंड नंबर का घर, तो सेकंड नंबर का घर यार ये भी तो हो सकता है, है ना, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। कैसे सर? अरे देखो ना, अगर हम राइट साइड की बात करें तो राइट साइड से सेकंड नंबर पे ये आता है और लेफ्ट साइड से सेकंड नंबर पे ये आता है। तो ये क्लियरली समझ में नहीं आ रहा है कि सेकंड नंबर मतलब कौन सा, कौन से साइड से, राइट साइड से या फिर लेफ्ट साइड से। तो यार सिर्फ सेकंड नंबर बताने से तो क्लियर नहीं हो रहा है, बराबर। तो आपको यहां पे और एक इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, लेफ्ट साइड से या फिर राइट साइड से, है ना, L2 या सॉरी L2 या फिर R2, तब क्लियर हो जाएगा कि दत्ता भाऊ का घर कहां पे है, उसका एग्जैक्ट लोकेशन फिर हम फाइंड आउट कर पाएंगे, बराबर। तो एक इंफॉर्मेशन देने से पता नहीं चल रहा है, तो उसके लिए दो इंफॉर्मेशन चाहिए। जैसे यहां पे दिख रहा है L2 मतलब लेफ्ट साइड से सेकंड नंबर पे है, R2 मतलब राइट साइड से सेकंड नंबर पे। ऐसा कुछ आपको इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा, तब जाके हम एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड आउट कर सकते हैं, है ना बेटा। और ये वाला एग्जाम्पल तो बहुत फेमस है यार, इसको देख के आपको समझ में आ रहा होगा, है ना।
ये क्या है सबको पता है, थिएटर है ना। आपने मूवी तो देखी होगी, ऑब्वियसली देखी होगी, अभी चल रही मूवी जवान है ना, जवान देखिए नहीं देखी, बहुत अच्छी मूवी है। तो बेटा आपने थिएटर का टिकट अगर बुक किया होगा तो आपने उसको ध्यान से अगर देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि वहां पे क्या होता है ना, जैसे अभी ये सीट्स है तो ये सपोज रो है, रो वाइज, तो ये ए है, this is B, this is C, D, ऐसे रोज होते हैं और उसमें भी नंबर्स होते हैं। जैसे ए रो में 1 2 3 4 5 नंबर का सीट, बी रो में भी ऐसे नंबर्स होते हैं। तो मान लो आपने आपके दोस्त के साथ मूवी जाने का प्लान किया और आपने टिकट बनाया और वो टिकट पे आपका नंबर आया मान लो ए फाइव और आपके दोस्त का है ए सिक्स, सपोज आपके बाजू में बैठेंगे, है ना। तो यार इससे क्लियरली समझ में आ रहा है कि आपको कहां पे जाके बैठना है। आपको ए रो में 5 नंबर पे और दूसरा आपका जो दोस्त है वो 6 नंबर पे बैठेगा, बराबर। अगर मैं इतना ही देता आपको बस ए रो में जाके बैठो तो कहां पे बैठेंगे समझ में नहीं आएगा, क्योंकि ए रो में तो ऐसे 20-25 सीट्स है, बराबर ना। या फिर सिर्फ मैं आपको बोलता हूं 5 नंबर का सीट है जाके बैठो, 5 नंबर की सीट तो बी रो में भी हो सकता है ना। तो ये कंफ्यूजन होगा, इसलिए हमें दो इंफॉर्मेशन की जरूरत होती है, जैसे यहां पे रो कौन सा है और उसमें नंबर कौन सा है, है ना। तो ये जो दो नंबर्स है इसको हम मैथमेटिक्स की भाषा में बोलते हैं ऑर्डिनल नंबर्स, है ना। ऑर्डिनल मतलब दो हमें इंफॉर्मेशन चाहिए तब जाके हम किसी पॉइंट का एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड आउट कर सकते हैं, किसी प्लेस का एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड आउट कर सकते हैं, है ना। तो ये तो हो गया प्रैक्टिकल एग्जांपल्स। अब आते हैं हमारे ज्योमेट्री पे। तो ज्योमेट्री में यार किसी भी पॉइंट का अगर आपको एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड आउट करना है तो उसके लिए दो इंफॉर्मेशन जरूरी है, है ना। तो इसके लिए हमारे जो ग्रेट मैथमेटिशियन है रेने डिस्कार्टे, उन्होंने इसका स्टडी किया और एक कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाया, एक कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाया और उन्हीं के नाम पे हम उस सिस्टम को बोलते हैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। मैं आपको एक बार उनका नाम बता दूं, उनका नाम है बेटा रेने डिस्कार्टे, रेने डिस्कार्टे, डिस्क्रेट हो गया, डिस्कार्टे, ठीक है, ये उनका नाम है। और इन्हीं के नाम पे हम जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है उसको बोलते हैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, है ना। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम बोलते हैं, कार्टेशियन, ये कार्टे है ना, तो इसका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम बन गया था। तो वो क्या है, उससे हम बेटा किसी भी पॉइंट का एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो वो क्या है अभी हम डिटेल में देखने वाले हैं। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या है, देखो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में होता क्या है बेटा, एक ऐसा वर्टिकल लाइन होगा, वर्टिकल एक और एक है हॉरिजॉन्टल, ठीक है, एक वर्टिकल है और एक है हॉरिजॉन्टल, राइट, वर्टिकल और एक है हॉरिजॉन्टल।
अब इसमें क्या होता है देखो, उन्होंने क्या किया, जो ये जो दो परपेंडिकुलर लाइंस है जहां पे इंटरसेक्ट करती है उसको बोला origin, और इसका कोऑर्डिनेट उन्होंने दे दिया जीरो कॉमा जीरो। अब एक कोऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है कि ये एक्स कोऑर्डिनेट और ये वाई कोऑर्डिनेट है, मैं अच्छे से बता देता हूं। जैसे देखो हॉरिजॉन्टल लाइन जो है उसको हम बोलते हैं एक्स एक्सिस, ठीक है, और जो वर्टिकल लाइन है उसको हम बोलते हैं वाई एक्सिस। ये तो क्लियर है, इसको एक्स एक्सिस बोलेंगे and this is Y axis. दोनों जहां पे इंटरसेक्ट करते हैं उसको हम बोलते हैं origin. अब ये origin पे जीरो जीरो कहां से आया वो भी मैं बताता हूं। मान लो एक आधा पॉइंट यार, एक आधा पॉइंट यहां पे सपोज यहां पे है, जैसे अभी देखो इसके ऊपर नंबर्स होंगे, ये वन टू थ्री ऐसे नंबर्स होंगे, ये है वन, सॉरी ये है वन टू थ्री फोर और इधर फिर वन टू थ्री फोर, है ना। तो ये एक्स वाला जो पार्ट है ये दो पार्ट में डिवाइड है, एक्स एक्सिस दो पार्ट में डिवाइड है, ये होता है पॉजिटिव और origin के लेफ्ट साइड में होता है नेगेटिव। वैसे ही वाई एक्सिस दो पार्ट में डिवाइडेड है, अबव वाला पार्ट होता है पॉजिटिव और origin के नीचे वाला पार्ट होता है नेगेटिव। तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर ये पॉजिटिव रहेगा, ये भी वाई एक्सिस पे पॉजिटिव रहेगा, बट इधर जो वन टू थ्री फोर रहेगा जो नंबरिंग है ये रहेगा नेगेटिव, जैसे minus one, minus two, minus three, minus four ऐसा चलता रहेगा, ठीक है। Then इधर वन टू थ्री फोर रहेगा, वन टू थ्री और फोर, और ये भी ऊपर है, अबव the origin है, तो ये भी रहेगा पॉजिटिव, और बिलो अगर देखेंगे तो ये भी रहेगा माइनस, नेगेटिव रहेगा, ठीक है। तो ऐसा होता है हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम। अब देखो अगर मेरा पॉइंट मान लो कहीं पे यहां पे है, जैसे भी देखो फोर कॉमा थ्री है, तो फोर कॉमा थ्री का मतलब क्या होता है कि हमें एक्स एक्सिस पे मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन पे फोर तक जाना है, ये देखो फोर तक जाना है, और ये क्या इंडिकेट करता है कि हमें वर्टिकली थ्री तक जाना है। तो ये देखो ये फोर तक यहां पे गए और थ्री यहां पे है, तो ऐसे हम यहां पे जहां पे ये दो लाइंस इंटरसेक्ट करेंगे वहां पे हो जाएगा वो point four comma three. I hope सबको क्लियर होगा कि ये फोर कॉमा थ्री क्या इंडिकेट कर रहा है। ये पहला वाला जो नंबर है वो इंडिकेट कर रहा है कि हमें एक्स एक्सिस पे कितने डिस्टेंस तक जाना है, तो हमें एक्स एक्सिस पे फोर डिस्टेंस तक जाना है, और ये थ्री मतलब वर्टिकल मतलब वाई एक्सिस पे हमें थ्री तक जाना है, जहां पे ये फोर और ये थ्री वाला डिस्टेंस जहां पे ये इंटरसेक्ट करेंगे वो होता है पॉइंट का लोकेशन। I hope सबको क्लियर होगा, ठीक है। तो फिर से एक बार बता दूं, एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल होता है, वाई एक्सिस वर्टिकल होता है, जहां पे दोनों मिलते हैं उस पॉइंट को हम बोलते हैं origin. मतलब यहां से स्टार्ट है ऐसा हम एज्यूम करेंगे, आपको लेफ्ट साइड जाना है, सॉरी लेफ्ट साइड जाना है, राइट साइड जाना है, तो यहां से स्टार्ट होता है, क्लियर। तो यहां से अगर स्टार्ट करेंगे तो आपको राइट साइड में यहां पे एक्स एक्सिस पे नंबर्स देखेंगे वन टू थ्री फोर, इधर देखेंगे नेगेटिव नंबर्स, origin के अबव पॉजिटिव और origin के बिलो नेगेटिव नंबर्स, और origin जहां पे एक्स और वाई एक्सिस इंटरसेक्ट होते हैं वहां पे कोई नंबर नहीं है, मतलब जीरो जीरो, मतलब वो इनिशियल पोजीशन है, ऐसा हम एज्यूम करते हैं, और इसलिए origin के coordinates होते हैं जीरो जीरो, राइट। यही से स्टार्ट होता है वन टू थ्री फोर, चाहे आप राइट साइड में जाओ, लेफ्ट साइड में जाओ, अबव जाओ या फिर बिलो जाओ, है ना। तो अब देखो ये जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है इसको चार पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। अब ये चार पार्ट्स को हम क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम बोलेंगे फर्स्ट quadrant. ये फिक्स है, ये कभी चेंज नहीं होगा। अभी ये हायर स्टैंडर्ड में भी पढ़ेंगे तो ये हमेशा फर्स्ट quadrant ही रहेगा। तो इसको हम बोलते हैं first quadrant, this is first quadrant. ये होता है बेटा सेकेंड quadrant, इसको हम बोलते हैं second quadrant. This is third quadrant, ये नंबरिंग फिक्स है, third quadrant, and this is fourth quadrant. ये हो गया बेटा हमारा quadrant सिस्टम, तो इसी को हम बोलते हैं quadrant सिस्टम, राइट। अब फर्स्ट quadrant की हम बात करते हैं। फर्स्ट quadrant में बेटा एक्स कोऑर्डिनेट, मतलब एक्स एक्सिस पे जो नंबर्स आ रहे हैं ना वन टू थ्री, है ना। जैसे अभी यहाँ पे देखो एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, फोर है, वाई कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री है, और ये भी सीक्वेंस हमेशा फिक्स होता है। ऐसा अगर लिखा है तो ये पहला एक्स कोऑर्डिनेट ही होता है और सेकंड वाला वाई कोऑर्डिनेट ही होता है। तो पहला नंबर हमेशा एक्स कोऑर्डिनेट है और सेकंड नंबर हमेशा वाई कोऑर्डिनेट होता है, ये सीक्वेंस फिक्स है, राइट। अब देखो यहां पे ये जो फर्स्ट quadrant है इसमें एक्स कोऑर्डिनेट भी हमेशा पॉजिटिव रहेगा और वाई कोऑर्डिनेट भी हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो फर्स्ट quadrant में दोनों भी कैसे रहेंगे, प्लस प्लस। फर्स्ट quadrant में दोनों भी कैसे रहेंगे, प्लस प्लस। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे फोर कॉमा थ्री फर्स्ट quadrant में आ रहा है ये पॉइंट, तो इसके साइन देखो पॉजिटिव है दोनों के भी, यस। अब सेकंड quadrant में आप बताओ फटाफट चैट बॉक्स में कि यहां पे एक्स कोऑर्डिनेट का साइन क्या होगा, प्लस या माइनस, जल्दी जल्दी बताओ। एक्स कोऑर्डिनेट का साइन क्या होगा, आपको दिख रहा है यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव है तो ये रहेगा माइनस और वाई कोऑर्डिनेट रहेगा प्लस। क्लियर। वैसे ही बताओ यार थर्ड quadrant में एक्स कोऑर्डिनेट क्या रहेगा, माइनस रहेगा, और वाई भी क्या रहेगा, माइनस ही रहेगा। फोर्थ quadrant में एक्स कैसा रहेगा, पॉजिटिव, वाई कैसा रहेगा, नेगेटिव। आई होप सबको क्लियर होगा कि चारों भी quadrant में जो coordinates है उनके साइन कैसे आ रहे हैं। फर्स्ट quadrant में दोनों पॉजिटिव, सेकेंड quadrant में negative positive, third quadrant negative negative और फोर्थ quadrant पॉजिटिव नेगेटिव। तो ये साइन आपको समझ में आया, यस। इसके ऊपर क्वेश्चंस भी आते हैं, मैं आपको याद दिलाऊंगा जब क्वेश्चंस आएंगे तब। मैंने आपको ये बताया था कि फर्स्ट quadrant में sign, second quadrant, third quadrant और फोर्थ quadrant में ये साइन भी फिक्स होते हैं, ये चेंज नहीं होंगे अभी, है ना। हर एक रिस्पेक्टिव quadrant में उनके एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट के साइन फिक्स होते हैं। आई होप सबको क्लियर होगा, quadrant सिस्टम सबको क्लियर है, किसी को कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होना चाहिए। यस, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस जहां पे मिलते हैं उसको origin बोलते हैं और origin के coordinate होते हैं zero comma zero. Then X axis का ये राइट साइड वाला पार्ट, इसको हम बोलेंगे ये पॉजिटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, ये ऊपर पॉजिटिव और ये नीचे नेगेटिव। क्लियर। चलो आगे बढ़ते बेटा।
अब जाते हैं हम हमारे एक्चुअल कॉन्सेप्ट पे, मतलब क्वेश्चंस देखते हैं। देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, coordinate of a point in a plane. अब ये प्लेन है, सपोज प्लेन, ठीक है, इसको हमने क्या किया, चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ quadrant. तो इसमें पॉइंट का हम coordinates फाइंड आउट करेंगे, ऑलरेडी दिया हुआ है बट वो कैसे लिखा है टू थ्री वो देखते हैं। तो देखो बेटा ये टू का मतलब क्या होता है कि हमें हॉरिजॉन्टल मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन में एक्स एक्सिस पे टू तक जाना है, और ये थ्री क्या इंडिकेट कर रहा है कि हमें ऊपर, ये प्लस साइन है ना, मतलब ऊपर जाना है, origin के ऊपर जाना है, कहां तक, थ्री तक। तो जहां पे ये मिलेंगे उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, वो हो जाएगा उस पॉइंट का लोकेशन, ठीक है। ऐसे जाएंगे टू तक, हॉरिजॉन्टल टू तक जाएंगे, और वर्टिकल हम कहां तक जाएंगे बेटा, थ्री तक जाएंगे ना। तो ये टू और यहाँ पे थ्री, तो ये दोनों जहां पे मिलेंगे उस पॉइंट को हम बोलेंगे टू कॉमा थ्री, उसके coordinates हो जाएंगे, राइट। अब सिमिलरली ये माइनस थ्री कॉमा टू क्या इंडिकेट कर रहा है, जैसे मान लो आपके सामने अब, अब ये लोकेशन नहीं दिया होता है, मैं आपको एक जनरल पॉइंट देता हूं, माइनस वन कॉमा टू कहां पे आएगा, तो आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, यार ये माइनस वन है तो मतलब एक्स जो है वो नेगेटिव है, तो आपको जाना है origin के इधर लेफ्ट साइड में, है ना, माइनस है ना, एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव है तो आप आएंगे बेटा यहां पे, है ना। देन वाई पॉजिटिव है तो ऊपर जाना पड़ेगा, तो ये माइनस वन और ये टू, मतलब ये पॉइंट कहां पे आएगा, ये देखो माइनस वन और टू यहां पे मिलेगा, ठीक है। तो इसका एग्जैक्ट लोकेशन हो जाएगा बेटा minus one comma two. I hope सबको क्लियर होगा। सिमिलरली अब देखो यहाँ पे माइनस थ्री कॉमा टू है, तो माइनस थ्री कॉमा टू का मतलब क्या होता है कि हमें हॉरिजॉन्टल कितना जाना है, हॉरिजॉन्टल हमें जाना है माइनस थ्री तक, और वर्टिकल हमें कितना जाना है टू तक, है ना। तो देखो वर्टिकल टू मतलब यहां पे, और हॉरिजॉन्टल माइनस थ्री है ना, तो माइनस थ्री पे आए तो दोनों जहां पे मिल रहे वहां पे हमारा पॉइंट हो जाएगा Q, whose coordinates are minus three comma two. Clear बेटा, तो ये भी समझ में आ गया। तो किसी भी पॉइंट के हमें प्लेन में अगर coordinates फाइंड आउट करने हैं तो हम कर सकते हैं, यस। तो यहां पे मैं आपके लिए लिख के देता हूं, जैसे देखो मैं पॉइंट पी की बात कर रहा हूं तो यहां पे लिखता हूं मैं पॉइंट, यहां पे लिखता हूं मैं coordinates या फिर एक्स कोऑर्डिनेट, चलो कोऑर्डिनेट ही लिख देता हूं, कोऑर्डिनेट तो ऑलरेडी दिया है, एक्स कोऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट लिखते हैं। यहां पे आएगा बेटा एक्स कोऑर्डिनेट और इधर आएगा फिर वाई कोऑर्डिनेट। और आपको ये एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट का मीनिंग तो क्लियर है ना। ये टू क्या इंडिकेट कर रहा है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस टू तक जाएगा हॉरिजॉन्टल एक्स पे, और ये थ्री क्या इंडिकेट कर रहा है, वर्टिकल हमें थ्री तक जाना है, है ना। तो ये टू और ये थ्री यहां तक, ये देखो ये थ्री है और ये टू है, है ना। दोनों को यहां पे ऐसे एक्सटेंड करेंगे, एक्सटेंड करेंगे जहां पे मिलेगा वो पॉइंट हो जाएगा हमारा टू कॉमा थ्री। आई होप सबको एकदम क्लियर होगा, राइट। अब पॉइंट कौन सा बेटा, यहां पे P है, इसका x कोऑर्डिनेट बताओ क्या है, टू है, y कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री। अब पॉइंट Q है, इसका x कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस थ्री, y कोऑर्डिनेट क्या है, टू।
पॉइंट और कौन सा है, बस दो ही पॉइंट्स दिए हुए, ठीक है। हमने तीसरा लिया था एक, इसको मैं नाम देता हूं जैसे कि ये आर पॉइंट है, सॉरी क्यू पॉइंट है और ये पी पॉइंट है, ठीक है। तो इसको मैं नाम देता हूं पी क्यू आर है क्या कहीं पे है, ठीक है, टी देता हूं। तो टी पॉइंट है और इसके एक्स कोऑर्डिनेट बताओ क्या है इसका, माइनस वन है, और वाई कोऑर्डिनेट क्या है, टू है। तो I hope सबको क्लियर हो गया एक्स कोऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, किसी पॉइंट के coordinates कैसे फाइंड आउट कर रहे हैं किसी प्लेन में, तो ये सबको क्लियर होगा। तो हम अभी आगे बढ़ते हैं और आगे और कुछ कॉन्सेप्ट्स है उनको समझ लेते हैं। मान लो यार एक आधा पॉइंट एक्सिस पे ही लाई करता होगा, वाई एक्सिस पे या फिर एक्स एक्सिस पे। ये तो पॉइंट्स quadrant में लाई कर रहे थे ना, फर्स्ट quadrant, ये दोनों सेकंड quadrant में, बट अगर एक्सिस पे लाई करता है तो उसके coordinates हम कैसे लिखेंगे वो हम देखते हैं बेटा नेक्स्ट डायग्राम में। देखो यहाँ पे दिख रहा है, ये वाई एक्सिस है, दिस इज एक्स एक्सिस। देखो quadrant फर्स्ट प्लस प्लस होता है, quadrant सेकंड माइनस प्लस होता है, बताया था already, quadrant third minus minus, quadrant four plus minus, right. तो अब देखो यार, आप अगर यहां पे ध्यान से देखेंगे तो वाई एक्सिस पे जितने भी पॉइंट्स आपको दिख रहे सबका यहां पे देखो ये जीरो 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 क्यों दिख रहा है, मतलब इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो जीरो ही होता है क्या हमेशा? यस। अगर point y coordinate y axis पे लाई करता है, वाई एक्सिस पे लाई करता है तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है। सिमिलरली अगर कोई पॉइंट एक्स एक्सिस पे लाई करता है तो उसका वाई कोऑर्डिनेट देखो जीरो होता है ना, उसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है। क्यों ऐसा? देखो वाई एक्सिस पे है, वाई एक्सिस पे मतलब एक्स एक्सिस से इस, इसका डिस्टेंस जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक्स एक्सिस पे है ही नहीं, वो एक्स एक्सिस पे है ही नहीं, मतलब इसका एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा जीरो, ऐसा आप याद रख सकते हैं। अगर एक्स एक्सिस पे पॉइंट है मतलब वाई एक्सिस से कोई लेना देना नहीं है, तो वाई कोऑर्डिनेट उसका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर? वाई कोऑर्डिनेट उसका हो जाएगा जीरो। क्लियर? सबको समझ में आ रहा है? तो बस यहां पे कुछ पॉइंट्स याद रखने हैं आपको। The y coordinate of every point on the x axis is zero. X axis पे आने वाले हर एक पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है और वाई एक्सिस पे आने वाले हर एक पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है। उल्टा याद रखो, है ना, वाई एक्सिस पे पॉइंट है तो एक्स जीरो होगा, एक्स एक्सिस पे पॉइंट है तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा। क्लियर? यहां पे लिखा हुआ है देखो, the x coordinate of every point on the y axis is zero, और तीसरा the coordinate of the origin are always zero comma zero. ये तो ऑलरेडी बता दिया था मैंने, है ना। तो तीन पॉइंट्स याद रहेंगे बेटा, ये तीनों पॉइंट्स आपको अच्छे से याद रखने हैं और उसी से, उसी के बेसिस पे अभी हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो क्वेश्चन से आपको और क्लियर हो जाएगा कि इस टॉपिक में क्या दिया हुआ है। और हमने अभी तक जितना भी पढ़ा है, जितने भी कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको एक्सप्लेन किए, उसको अभी हम अप्लाई करेंगे वाइल सॉल्विंग क्वेश्चंस। ठीक है, चलो बेटा अब क्वेश्चंस देखते हैं। देखो क्या बोल रहा है, suppose we have to plot the point P जिसके coordinates फोर कॉमा थ्री है और क्यू इसके कोऑर्डिनेट है माइनस टू कॉमा टू। अब इसको हम अच्छे से एक बार प्लॉट कर लेते। जैसे देखो हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम ऐसा आएगा, ये है हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो यहाँ पे होता है बेटा origin, ये हो जाएगा एक्स एक्सिस, इधर होगा राइट साइड, सॉरी इधर होगा, हाँ राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है, तो ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। ये हो जाएगा वाई एक्सिस, ठीक है, below the sorry above the origin positive होता है और बिलो द origin नेगेटिव होता है, राइट। अब हमें देखो पॉइंट पी लोकेट करना है जो फोर कॉमा थ्री पे है। तो पहले मैं यहाँ पे यहाँ पे एक बार मार्किंग कर लेता हूँ, जैसे one one two three four five, one two three four five suppose, क्योंकि हमें ज़्यादा पॉइंट्स की जरूरत नहीं है, सॉरी coordinates की जरूरत नहीं है। फाइव वन टू थ्री फोर। आप ये ग्राफ पे प्लॉट करेंगे तो आपको जितना रिक्वायर्ड है उतने ही नंबर्स लिए तो भी चलेगा। अब देखो ये क्या बोल रहा है, फोर कॉमा थ्री। फोर कॉमा थ्री का मतलब क्या होता है, आपको हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना लेना है, फोर तक जाना है, मतलब वन टू थ्री और फोर यहां पे आएगा, बराबर। ऐसे चलते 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 आप जाओ कहां तक, फोर तक, वहां पे जाके रुकना है आपको, बराबर। अब रुकना है तो उसके बाद आपको थ्री दिख रहा है, थ्री मतलब क्या होता है बेटा, वर्टिकल डिस्टेंस, मतलब आपको यहां से अभी ऊपर जाना है, वर्टिकल डिस्टेंस कवर करना है, और वो कहां तक जाना है आपको, थ्री तक। इधर थ्री कहां पे दिख रहा है देखो, एक दो तीन, यहाँ पे है थ्री, है ना। तो कहां तक जाना है, थ्री तक जाना है, और बस इनको ज्वाइन कर दो तो आपको मिलेगा पॉइंट पी जिसकी coordinates है फोर कॉमा थ्री। क्लियर। तो इसको हम नाम देते हैं पी, ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। तो फोर कॉमा थ्री अगर आपको इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में आपको प्लॉट करना है तो ऐसे कर सकते हैं, राइट। अब सेकंड बेटा क्यू, क्यू पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस टू कॉमा टू। अब ये माइनस टू कॉमा टू क्या आप मुझे बता सकते हैं कौन से quadrant में आएगा? साइन को देख के बता सकते हैं क्या? बता सकते हैं यार। साइन को देख के कैसे बताएंगे? ये माइनस और ये प्लस, माइनस और प्लस कहां पे होता है, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव कहां पे होता है, इधर होता है, और वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव इधर होता है, मतलब ये वाला quadrant आएगा, ये नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो सेकंड quadrant में आएगा पॉइंट, बराबर ना। तो यार कोऑर्डिनेट के साइन से ही हम पता कर सकते हैं कि कौन से quadrant में लाई करेगा वो पॉइंट, है ना। तो ये सेकंड में तो लाई करेगा, कंफर्म हो गया। अब हम उसको एग्जैक्ट प्लॉट करेंगे। देखो क्यू पॉइंट है माइनस टू, मतलब क्या बोल रहा है, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस पे आपको चलते जाना है, कहां तक, माइनस टू तक। उसके बाद टू, वर्टिकल डिस्टेंस कितना है, टू, तो टू यहां पे है, है ना। तो अब क्या करेंगे आप, ये देखो यहाँ पे, चलो इधर टू लिखता हूं, है ना। देखो ऐसे ये माइनस टू, और इसका ये वर्टिकल डिस्टेंस आपको टू तक ही जाना है, तो ये हो जाएगा आपका पॉइंट Q, जिसके coordinate से बेटा माइनस टू कॉमा टू, खत्म। ठीक है, तो ये हो गया Q पॉइंट का लोकेशन। P पॉइंट का लोकेशन यहां पे है और Q पॉइंट का लोकेशन ये वाला हो जाएगा। आई होप सबको क्लियर है। इसी को अगर ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना हो तो भी आप लोग अभी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्लियर है बेटा। अभी और कुछ क्वेश्चंस देखते हैं प्रैक्टिस सेट से। अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, state in which quadrant और on which axis do the following point lie. कौन से quadrant में या फिर कौन से एक्सिस पे ये पॉइंट लाई करते हैं। तो एक काम करते हैं, इसके लिए एक मस्त चार्ट बनाते हैं, अच्छे से लिखते हैं, एक टेबल बना देते हैं, चार्ट नहीं टेबल बनाते हैं, और इसमें हम यहां पे लिखेंगे पॉइंट, चलो यहां पे लिखते हैं पॉइंट और यहां पे लिखते हैं उसके coordinates, नहीं, नहीं quadrant, हमें quadrant या फिर एक्सिस बताना है ना कौन सा है, तो यहां पे लिखते हैं quadrant या फिर एक्सिस, है ना। अभी ध्यान से देखना है बेटा, देखो मैं अगर ए पॉइंट की बात करूं, यहां पे ए पॉइंट, ए पॉइंट पे साइन क्या दिख रहा है बेटा आपको, माइनस और प्लस, है ना। तो x यहां पे नेगेटिव है और y पॉजिटिव है, है ना, x नेगेटिव है और y पॉजिटिव है, तो quadrant सिस्टम हमारे आंखों के सामने होनी चाहिए। तो मैं ड्रॉ भी कर देता हूं। फर्स्ट quadrant में क्या होता है बेटा, दोनों भी पॉजिटिव है ना, और सेकंड quadrant में क्या होता है, x नेगेटिव y पॉजिटिव, थर्ड में दोनों भी नेगेटिव होते हैं, और फोर्थ में क्या होता है, x पॉजिटिव और y नेगेटिव। तो ये आपके आंखों के सामने पिक्चर क्लियर होनी चाहिए। अब देखो नेगेटिव पॉजिटिव कौन सा quadrant है, negative positive sir second quadrant में है ना, तो सेकंड है, तो यहां पे हम लिखेंगे बेटा सेकंड quadrant, ठीक है, यहां पे हम लिखेंगे सेकेंड quadrant. तो ए पॉइंट कौन से quadrant में आ रहा है, सेकेंड quadrant में। क्लियर है सबको? ए पॉइंट आ रहा है सेकेंड quadrant में, हमने साइन से ही पता कर लिया, माइनस प्लस है, एक्स नेगेटिव है, वाई पॉजिटिव है, मतलब सेकेंड quadrant है ना। अब सिमिलरली बताओ यार फटाफट बी पॉइंट कहां पे आएगा, ठीक है, मैं यहाँ पे पॉइंट्स लिख लेता हूँ, ए बी के डी, ये बी है, this is K, this is D, ई एफ जी, मैं कुछ पॉइंट्स यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी के आपको करने, ठीक है। पी लेता हूँ क्योंकि वो थोड़ा अलग है, एच भी लेता हूँ, पहले एच लेते फिर, है ना, बाकी के पॉइंट्स मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ बेटा, आप लिखो कि वो कहाँ पे आ रहा है, फिर एम भी लेते लगे तो, ठीक है। मैंने बीच में कुछ छोड़ दिया, जैसे ए बी के लिए लिया, ये आपके लिए है होमवर्क, डी, देन ई भी आपके लिए है, एफ भी आपके लिए है, ए बी के, उसके बाद डायरेक्ट हमने क्या लिया, डी लिया ना, हाँ डी तो ले लिया है, डी को छोड़ दो, डी ले लिया, देन एच पी एम लिया डायरेक्ट, तो ये भी आपके लिए है, एच लिया मैंने, एम भी लिया है, एन आपके लिए है और क्यू आपके लिए, ठीक है। जो मैंने सर्कल किए वो आपको करना है बेटा बाद में, मैं यहाँ पे कुछ सैंपल आपको बता रहा हूँ। जैसे बी देखो क्या है, माइनस फाइव और माइनस टू, मतलब दोनों भी निगेटिव यार, दोनों निगेटिव कहाँ पे होते हैं, थर्ड quadrant में होते हैं सर, तो फटाफट हम आंसर लिख सकते हैं ना यार, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं। देखो ये बी मतलब आएगा बेटा थर्ड quadrant में, देन के कहाँ पे है, के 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 यहाँ पे देखो, है ना। अब देखो डेसिमल है तो डरना नहीं है, डेसिमल से हमें क्या लेना देना है, बस वो साइन देखना है, पॉजिटिव पॉजिटिव दोनों पॉजिटिव मतलब फर्स्ट quadrant, तो के कहाँ पे आएगा बेटा, फर्स्ट quadrant में आएगा, है ना। अब आता है डी, डी कहाँ पे है, डी टू कॉमा टेन, ये भी फर्स्ट में है क्योंकि दोनों पॉजिटिव है, तो ये भी आएगा बेटा फर्स्ट quadrant में। देन है एच, एच कहाँ पे, हाँ देखो अब ये जीरो कॉमा माइनस फाइव है, तो अब यहां पे थोड़ा सा केयरफुल होना बेटा आपको, ये जीरो है, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो कब होता है, जब कोई पॉइंट वाई एक्सिस पे लाई करता है, पॉइंट वाई एक्सिस पे है मतलब उसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है। तो अगर यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है तो पॉइंट कहां पे लाई करेगा, वाई एक्सिस पे लाई करेगा, बराबर। देन इसके बाद है बेटा पी, पी इसका भी एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, मतलब ये भी वाई एक्सिस पे लाई करेगा, करेक्ट। अब एम, एम में देखो यार वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, अगर किसी पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट जीरो है मतलब वो कौन से एक्सिस पे लाई करेगा, एक्स एक्सिस पे लाई करेगा, बराबर, क्योंकि वाई कोऑर्डिनेट जीरो है तो ये लाई करेगा बेटा एक्स एक्सिस पे। तो आई होप सबको क्लियर हो गया कि कोई पॉइंट अगर आपको गिवन है तो कौन से quadrant में या फिर कौन से एक्सिस पे लाई करेगा। देखो किसी एक्सिस पे तभी लाई करता है जब एक्स या फिर वाई में कोई तो भी एक कोऑर्डिनेट जीरो होगा, बराबर ना। एक्स कोऑर्डिनेट अगर जीरो है तो वाई एक्सिस पे लाई करेगा, अगर वाई कोऑर्डिनेट जीरो है तो वो एक्स एक्सिस पे लाई करेगा। दोनों भी जीरो नहीं है तो किसी न किसी quadrant में लाई करेगा, और वो कैसे पता करना है, साइन से पता करना है, साइन देख के कौन से quadrant में लाई करेगा। क्लियर बेटा? चलो आगे बढ़ते हैं।
अब सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in which quadrant are the following points lie. यहां पे भी वही था, हाँ यस, तो कौन से quadrant में लाई करेंगे, बट यहाँ पे छोटा सा डिफरेंस क्या है, आपको यहाँ पे भी साइन बताए, बस नंबर्स गिवन नहीं है, बस साइन, और साइन से तो हम इजीली पता कर सकते हैं। देखो whose both coordinates are positive, दोनों भी coordinates अगर पॉजिटिव होंगे तो कौन से quadrant में लाई करता है पॉइंट। बहुत सिंपल है यार, ये देखो दोनों positive first quadrant, negative positive second quadrant, दोनों negative third quadrant, positive negative fourth quadrant. ये तो याद हो जाएगा, और वैसे भी याद करने की जरूरत नहीं है। देखो ना यहाँ पे कौन कौन से दो लाइंस आ रहे हैं, ये पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, इसलिए पॉजिटिव। इधर ये देखो दो लाइंस कौन से, देखो इस quadrant को कवर करने वाले दो लाइंस कौन से, ये वाला एक है तो ये तो नेगेटिव होता है और ये पॉजिटिव, इसलिए नेगेटिव पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, तो दोनों नेगेटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, तो पॉजिटिव नेगेटिव। क्लियर? तो अब देखो यहां पे क्या बोल रहा है, whose both coordinates are positive, तो ये हो जाएगा बेटा फर्स्ट quadrant है ना, जिसके दोनों quadrant, दोनों coordinates पॉजिटिव है वो है first quadrant. Whose both coordinate are negative, दोनों भी नेगेटिव, तो ये हो जाएगा बेटा थर्ड quadrant, दोनों भी अगर नेगेटिव है तो third quadrant. Whose x coordinate is positive and the y coordinate is negative, x coordinate मतलब पहला वाला है ना, देखो ये ऐसा बोल रहे हो, x coordinate is positive and y coordinate is negative, घुमा फिरा के आपको पूछ रहे, बट डरना नहीं है, हमें सब क्लियर है। X coordinate positive, y coordinate negative, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव कहां होता है, पॉजिटिव मतलब इधर जाएंगे, जैसे ये हमारा coordinate plane है, पॉजिटिव x पॉजिटिव मतलब इधर जाएंगे, और सेकंड नेगेटिव अच्छा इधर जाएंगे, मतलब ये फोर्थ quadrant आ रहा है, बराबर ना, ये फोर्थ quadrant है, तो यहां पे हम लिख सकते हैं बेटा दिस इज फोर्थ quadrant, है ना। अब देखो क्या बोल रहा है, whose x coordinate is negative and y coordinate is positive, तो ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है, x नेगेटिव मतलब इधर जाएंगे, y पॉजिटिव मतलब ऊपर जाएंगे, तो ये सेकंड quadrant आ रहा है ना, तो यहां पे हम लिखेंगे बेटा सेकंड quadrant. क्लियर, एकदम क्लियर है। quadrant सिस्टम में किसी को भी कोई कंफ्यूजन नहीं है ना, सबको क्लियर है। चलो फिर आगे बढ़ते बेटा, इसको एक बार नोट डाउन कर लेना। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन 7.1 का थर्ड क्वेश्चन है, draw the coordinate system on a plane and plot the following points. आपको कोऑर्डिनेट सिस्टम ड्रॉ करनी है, ग्राफ पेपर पे ड्रॉ करनी है और वहां पे आपको ये पॉइंट्स प्लॉट करके बताने हैं। बहुत सिंपल है, देखो मैं आपको सारे के सारे पॉइंट यहाँ पे प्लॉट करके बताता हूँ। ये है हमारा coordinate plane, ठीक है, ये origin है, राइट। देख लीजिए एक बार, यहाँ पे मैक्सिमम नंबर कौन सा है, सेवन दिख रहा है, तो इधर सेवन तक जाना है, है ना। और सॉरी ये सेवन, हाँ ये सेवन एक्स एक्सिस पे है। चलो यार छः से बड़ा तो कोई नंबर है ही नहीं, तो हम सात तक कर लेते, सॉरी सात है यहाँ पे, तो सेवन से बड़ा नहीं है। One two three four five six seven, one two three four five six और seven, one two three four five six और seven, one two three four five six और सेवन। ठीक है, दिस इज एक्स एक्सिस और दिस इज वाई एक्सिस। अब हमें ग्राफ पेपर का अगर यूज करना है तो यहाँ पे स्केल लिखना मैंडेटरी है, तो स्केल भी लिख लेते हैं। देखो यहाँ पे कहीं पे हम लिखेंगे स्केल, और स्केल हम कैसे लिखते हैं, on both axis one centimetre is equal to one unit हम यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, एक सेंटीमीटर को हमने एक यूनिट कंसिडर कर लिया। ठीक है, अब देखो एल पॉइंट कहाँ पे माइनस टू और फोर है, तो माइनस टू मतलब एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव है, मतलब ये सेकंड quadrant आएगा तो इधर आएगा माइनस टू और फोर। तो देखो फटाफट करते हैं माइनस टू और फोर, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे नंबर्स दे सकते हैं आप वन टू थ्री फोर। तो ये माइनस टू और फोर कहाँ पे आएगा, देखो चलो एक काम करते हैं, इसी को यूज करते हैं, माइनस टू, वन टू थ्री और फोर। ठीक है, तो ये पॉइंट हो गया बेटा हमारा एल पॉइंट। देखो ये माइनस टू है एंड दिस इज फोर, तो एल पॉइंट है माइनस टू कॉमा फोर पे। ठीक है, अभी और एक आधा रैंडम ले लेता हूं, जैसे कि पी पॉइंट है टू माइनस थ्री है, तो टू माइनस थ्री मतलब क्या, एक्स पॉजिटिव वाई नेगेटिव, मतलब यहां पे आएगा एक्स पॉजिटिव वाई नेगेटिव, तो टू माइनस थ्री है, तो टू माइनस थ्री मतलब क्या, हॉरिजॉन्टल हमें दो तक जाना है और वर्टिकल माइनस थ्री तक आना है, तो यहां तक गए हम और वर्टिकली माइनस थ्री तक आएंगे, माइनस थ्री मतलब वन टू और थ्री। तो ये कौन सा पॉइंट था हमारा, टू माइनस थ्री मतलब पी पॉइंट है, तो ये हो जाएगा फिर टू कॉमा माइनस थ्री, ये पॉइंट है। ठीक है, तो समझ में आ रहा है बेटा, देखो माइनस टू और फोर है तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस यहां तक आना है माइनस टू तक, और ये वर्टिकल फोर तक जाना है। ये टू माइनस थ्री तो हॉरिजॉन्टल टू और वर्टिकल माइनस थ्री मतलब नीचे जाना है, तो यहाँ पे जो, जो इंटरसेक्शन मिल रहा है वो होगा हमारा पॉइंट पी। तो सिमिलरली आप बाकी के भी पॉइंट प्लॉट कर सकते हैं, मैं ये दोनों आपको बता देता हूं। देखो ये क्या बोल रहा है, सेवन कॉमा जीरो। अब यहाँ पे y coordinate जीरो है, मतलब पॉइंट कौन से एक्सिस पे लाई करेगा, y coordinate जीरो है तो उसके अपोजिट एक्सिस कौन सा होता है, एक्स एक्सिस। तो ये पॉइंट लाई करेगा एक्स एक्सिस पे, और कहां पे, सेवन पे। एक्स एक्सिस सेवन पे मतलब यहां पे आएगा। यहां पे कौन सा पॉइंट आएगा, एस आएगा, और वो एस के कोऑर्डिनेट क्या है, सेवन कॉमा जीरो। ये इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है मतलब वाई पे लाई करेगा। वाई कौन सा, नेगेटिव वाला, मतलब below the origin, minus five, one two three four five, तो ये आएगा माइनस फाइव, राइट, ये माइनस फाइव है। तो this is point T, T ये रहेगा zero minus five. I hope सबको क्लियर होगा कि टी पॉइंट देखो एक्सिस पे लाई कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक कोऑर्डिनेट जीरो है, यहाँ पे भी एक कोऑर्डिनेट जीरो है, तो ये भी एक्सिस पे लाई कर रहा है, है ना। तो बाकी के तो आप कर सकते हैं। चलो एन भी बता देता हूं, एन क्या बोल रहा है, माइनस थ्री माइनस फोर है, मतलब ये थर्ड quadrant में आएगा, और थर्ड quadrant में कहां पे, नेगेटिव थ्री, इधर जाना यहां तक आना है, फिर माइनस फोर, माइनस फोर यहां पे है, है ना। तो देखो one two three, negative three मतलब, और वन टू थ्री फोर, तो ऐसा जाएगा ये। चलो इसको थोड़ा नीचे ले लेते हैं, यहां पे आएगा। देखो ये है माइनस थ्री और माइनस फोर, थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो गया ऐसा लग रहा है मेरे को, ये थोड़ा ठीक है यहाँ पे होना चाहिए। तो ये जो पॉइंट है ये कौन सा पॉइंट है, माइनस थ्री और ये माइनस फोर। तो माइनस थ्री और माइनस फोर मतलब पॉइंट कौन सा है, एन, जिसका एक्स कोऑर्डिनेट है माइनस थ्री और y coordinate is minus four. तो I hope अभी आप आराम से किसी भी पॉइंट को ग्राफ पेपर पे भी प्लॉट कर सकते हैं। उसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, आपको एक्स एक्सिस वाई एक्सिस लेना पड़ेगा, स्केल इज मैंडेटरी, स्केल आपको वहां पे लिखना पड़ेगा, और उसके बाद आराम से आप ऐसे पॉइंट्स यहाँ पे प्लॉट कर सकते हैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम पे, कर सकते हैं ना, यस। चलो आगे बढ़ते बेटा, तो ये था एंड। तो आज की क्लास में हमने क्या देखा बेटा, quadrant सिस्टम क्या होता है। quadrant सिस्टम में हमने देखे चार quadrant, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ। उसमें साइंस भी हमने देखे, वो साइन फिक्स होते हैं, वो कभी चेंज नहीं होने वाले। आप किसी भी स्टैंडर्ड में जाके अगर पढ़ेंगे, हायर स्टैंडर्ड में भी पढ़ेंगे तो वो सेम ही रहेगा। फर्स्ट quadrant मतलब प्लस प्लस ही होता है।
सिमिलरली थर्ड quadrant मतलब माइनस माइनस ही होता है, है ना, वो कभी चेंज नहीं होने वाला है। तो आपको वो आने वाले हायर स्टैंडर्ड में भी काम आने वाला है। तो quadrant सिस्टम हो गया। Then coordinates of a point in a plane, किसी प्लेन में किसी पॉइंट के coordinates कैसे फाइंड आउट करने हैं, या फिर अगर आपको कोई पॉइंट दिया हुआ है उसके coordinates आपको दिए हैं तो उसको ग्राफ पेपर पे प्लॉट कैसे करना है वो भी सबको क्लियर होगा। और देन प्रैक्टिस सेट 7.1 के हमने कुछ क्वेश्चंस भी देखे, तो बचे हुए कुछ क्वेश्चंस, हो सकता है दो तीन क्वेश्चंस आपको डीपीपी में मिलेंगे, मतलब होमवर्क में मिलेंगे, तो वो आपको खुद से सॉल्व करने बेटा, ठीक है। तो यहां पे हम रुकते हैं बेटा, तो bye bye and have a nice day.